आज हम बनाएंगे एक पुरानी रेसिपी ओफ एक पेपर फ्राइए आज कल तो इस रेसिपी को नया विरीशन देके अलग नाम से भी बोला जाता है तो चलिए शुरू करते हैं आज का रेसिपी एक पेपर फ्राइए कम टाइम और कम इंग्रेडियन्स के साथ हम आज ये रेसिपी बनाएंगे मैंने यहां पैन में दो टेबल स्पून ओल लिया है इसमें दो मीडियम साइज का बारी कटावा प्यास इसे दो तीन सेकेंड्स तक हम बुन लेंगे साथ में हम डालेंगे कड़ी पत्ता और आदा टीस्पून जिंजर गार्लिक पेस्ट आप क्रश किया हुआ जिंजर गार्लिक भी डाल सकते हैं इसे दो सेकेंड्स तक लो फ्लेम में बुन लेंगे इसके बाद हम डालेंगे एक चॉप किया हुआ टमाटर और इसे मीडियम फ्लेम में दो मिनीट तक बुन लेंगे टमाटर तो अच्छे से मैश होना चाहिए इसके साथ डालेंगे आदा टीस्पून दन्या पाउडर, कॉट्ट टीस्पून जीरा, आदा टीस्पून हल्दी पाउडर और कॉट्ट टीस्पून पैनल पाउडर सॉंट इस, आदा टीस्पून चिली पाउडर और एक टीस्पून काली मेश पाउडर इसे अच्छे से मि लाएंगे और दो तिन मिनिट तक लो फ्लेम में बून लेंगे इस्वाद अनुसार नमक डाल के दो तिन मिनिट तक मसाले को फ्राइ करेंगे मसाला का तो टेक्स्टर बहुत अच्छा आया है अब हम डालेंगे 3 टेबल स्पून लुकवाम बॉटर और इसे एक बॉयल आने थक छोड़ दीजिए मसाला बॉयल होने के बाद हम अभी अन्डा डाल देंगे वन बाई वन डिस्टन्स रखें ऐसे अन्डा डाल देंगे और इसे दो मिनिट तक कवर करके लो फ्लेम में पकानी के लिए छोड़ देंगे कि दो मिनिट तो हो गया है अब हम एक को पलेट लेंगे फर्स्ट हम एसे डिस्टेंस बना देंगे क्योंकि वह इजी हो जाता है पलेटनी के लिए फ्लिक करना है हमको एक को स्लोली और जेंटली दो स्पैटूलर लेके एक को पलेट लेंगे ऐसे ही एक पिपर फ्राइट तो रेडी हो गया है अब हम इसके उपर कोरियंडर डालेंगे और गानिश करके सर्व खरेंगे एक पेपर फ्राइट तो आप चपाती के साथ या रोटी और फाव के साथ भी खा सकते हैं यह है जटपट से बनाने वाली टेस्टी और रिलिशियस एक पेपर फ्राइट रेडी हो गया है उम्मिद करती हूं आपको यह रेसिपी पसंद आई रहेगी ज़रूर इसे ब्रेक अची लगी तो और यूसपुल हुआ तो प्लीस दू लाइक और आप फ्रेंड और फैमिली के साथ शेर करिये अलसो डोंट फोगेट तो सब्स्क्राइब माइ चैनल थैंक यू फो वाचिंग सी यू सून इन नेक्स्ट वीडियो हैपी वीकेंड कुक अन बिक वित कर विता करता है